नमस्कार देशवासियों, मैं राजू राम राठौड़। मैं पहुँचा हूँ आज पाली ज़िले के रोहित तहसील के कुलताना गाँव में। साथियों, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको दिखाया जाएगा, एक नए किसान ने बिना किसी खरपतवार डाले, बिना किसी रासायनिक का उपयोग करके, न यूरिया न डीएपी, और अपने घर पे एनसीओ टेक्नोलॉजी वेस्ट डिकम्पोजर बनाकर इस्तेमाल करके इस फ़सल के अंदर इस्तेमाल किया। इसके बारे में जानेंगे। मेरे सामने खड़े हैं जी, आपका नाम बताइए।
मेरा नाम भैरा राम है सर।
कौन सा गांव है?
गांव पाली ज़िले का रोड तहसील में कुलथाना गांव है सर।
भैराराम जी, आप खेती कब से कर रहे हैं?
सर मेरे को तीन चार साल हो गया है खेती करते हुए।
तीन चार साल हो गए। आप पहले रासायनिक खेती किया करते थे या फिर जैविक की करते थे?
जब मेरे पिताजी खेती करते थे तो रासायनिक खेती करते थे, यूरिया जैसे कोई खरपतवार के लिए कोई दवाई छांटते थे। मगर जब से मैं खेती कर रहा हूँ तब से मैंने रसायन खेती बिल्कुल बंद कर दी है और जो आपने मत बताया वेस्ट डिकम्पोजर, उसके माध्यम से मैं खेती कर रहा हूँ और अभी तक मैंने इसमें कुछ भी छिड़काव नहीं किया है। अब मैं इसके अंदर वेस्ट डिकम्पोजर का छिड़काव करूँगा।
देशवासियों, भैराराम जी ने बताया इससे पहले आपके पिताजी रासायनिक खेती किया करते थे, कभी-कभी खरपतवार नाशक भी डाल दिया करते थे, और आप जब से खेती में तीन चार साल हो गए, जब से आप खेती में लगे हैं, परिवार वालों की काफ़ी सुननी तो पड़ रही है, लेकिन आप बदल नहीं रहे हैं रासायनिक दवा डालने के लिए। आपका मन है जैविक खेती की और जैविक खेती करना चाहते हैं। एनसीओ टेक्नोलॉजी सस्ती है, घर पे बना सकते हैं, आसान है और उत्पादन अच्छा आता है। आपने इस तिल्ली की फसल में वेस्ट डिकम्पोजर का इस्तेमाल अभी करना है, अभी करना है।
बिल्कुल करना है सर, अभी तक किया नहीं है।
इससे पहले साथियों मैं आपको दिखा देता हूँ, इस फसल के अंदर अब की बार न यूरिया न डीएपी न खरपतवार, कुछ भी इस खेत के अंदर इस्तेमाल नहीं किया गया है। ये आपका पहला साल है, दो साल से आप कोशिश कर रहे हैं जैविक करूं जैविक करूं, लेकिन पारिवारिक साथ न मिलने की वजह से आप हताश तो नहीं हुए, लेकिन आपका मार्गदर्शन जरूर हुआ है कि भाई आगे बढ़ने के अंदर जो कठिनाइयाँ आएगी, जो परेशानियाँ आएगी, वो परिवार वाले ही हैं। साथियों, आज मार्गदर्शन करने के लिए, परिवार वालों को मनाने के लिए मुझे तकरीबन 200 किलोमीटर दूर बुला के कल एक मीटिंग का प्रोग्राम रखा था कुलताना गांव में, और गांव के गांव के सारे किसान जिनके पास पाँच बीघे से लेके सौ बीघे तक की ज़मीन है, एक एक किसान वहां आया था और एनसीओ टेक्नोलॉजी की जानकारी ली थी। भैराराम जी, आप बताइए मुझे, जैविक खेती क्यों करना चाहते हैं आप?
सर रासायनिक खेती में बहुत सारा जहर होता है, उससे बहुत सारी बीमारियाँ फैलती है। बीपी हुआ, शुगर हुआ, कैंसर हुआ, विचित्र विचित्र प्रकार की इसमें बीमारियाँ फैलती है। तो और अपनी धरती जो है वो भी ख़राब होते है, खेत भी दिन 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 ब दिन ख़राब होते हैं, जिससे इसके अंदर पहले वो अलिए होते थे, जिसको हिंदी में क्या केचुआ बोलते हैं।
केंचुए बोलते हैं।
वो मैंने जब मैं छोटा था तब मैंने मेरी ज़मीन के अंदर देखा था। आज की तारीख में केचुआ मात्र कहीं दिखाई नहीं देता है। खेत के अंदर, कोई खेत के अंदर जाओ तो वहाँ केचुआ बिल्कुल दिखाई नहीं देता है।
भैराराम जी, आप जैविक खेती की ओर आए और गाँव वाले भी आपका सहयोग देख के, आपके खेती को देख देख के, आपके घर पर बनाए गए न्यूट्रेंटों को देखकर गाँव वाले भी कुछ सोचने लगे हैं। हाँ, इस तरह भैराराम जी की तरह हम भी मेहनत करें ताकि फसल सुरक्षित अवस्था में आए। बाजू में बाजरा खड़ा है, ये बरसाती फसल बाजरा और ये तिल्ली। भैराराम जी, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपसे निवेदन करता हूँ ताकि किसान मित्रों को जो इस वीडियो को देख रहे हैं उनको भी ये जानकारी मिल जाए। इसके अंदर अब आगे मंगलवार आ रहा है, अभी फुलवारी आ रही है, तो इसके अंदर आपको गंध रसायन का प्रयोग करना है। गंध रसायन का प्रयोग करने के बाद या पहले आपको ताज़ी छाछ इसके ऊपर स्प्रे करनी है। छाछ की वजह से फूल ज़्यादा आता है ताज़ी छाछ इस्तेमाल करने से। वैसे तिल्ले के ऊपर किसी भी तरह का कोई इस्तेमाल कीटनाशक नहीं किया जाता है, लेकिन फसल बढ़वार के लिए माइक्रो न्यूट्रिएंट देना अति आवश्यक हो जाता है। साथियों, एक नया गांव एनसीएफ टेक्नोलॉजी के साथ आज टाइप होने जा रहा है। मैं राजू राम राठौड़ गांव की, खेत की, हर एक किसान की समस्या के साथ हूँ। आपको जैविक खेती करने में अगर कोई समाधान नहीं मिल रहा है, किस चीज़ को कैसे बनाना, माइक्रो न्यूट्रिएंट वेस्ट डिकम्पोजर के साथ कैसे बनाना, उसकी जानकारी चाहिए तो आप कॉल करें, पूछें मेरे number nine four six one six nine one nine double four. इससे पहले कि भैराराम जी के आसपास के किसान यहाँ इर्द गिर्द या पाली ज़िले के जो किसान भैराराम जी से संपर्क करना चाहते हैं, इनसे भी इनका नंबर ले लेते हैं।
मेरा नंबर है double seven four two triple four double eight nine.
एक बार फिर से रिपीट कर दीजिए।
Seven seven four two triple four double eight nine. दूसरा नंबर है six three double seven three four nine five double one.
साथियों, अब आप फसल देख सकते हैं, आपका पहला साल है। आप
किसी को वेस्ट डिकम्पोजर चाहिए।
हाँ, भैराराम जी कह रहे हैं पाली ज़िले के आसपास, रोहित तहसील के आसपास अगर कोई मित्र इस वीडियो को देख रहा है और उन्हें वेस्ट डिकम्पोजर की आवश्यकता है तो आप बना बनाया गोल फ्री में ले जा सकते हैं। ये आपका भैराराम जी का निवेदन है। भैराराम जी, गांव वालों को निवेदन कीजिए अगर आपके पास वेस्ट डिकम्पोजर है तो।
पाली जिले रोड तहसील के या कुलथाना ग्राम पंचायत के किसी भी बंधु को वेस्ट डिकम्पोजर की ज़रूरत हो तो वो मेरे पास में आके बोतल भर के लेके जा सकता है। उसको कैसे बनाना है वो मैं अब उनको सब विधि बता दूंगा सर।
साथियों, ये हुई एनसीएफ टेक्नोलॉजी आने के बाद किसानों के किसानों के द्वारा सहयोग की भावना। देखते रहिए हमारे हर एक वीडियो को, आपको हर राजस्थान के हर एक ज़िले के, हर एक तहसील के, हर एक गांव के, हर एक द्वार के किसान की अनोखी विधि, घरेलू विधि, कुछ नई, कुछ पुरानी, कुछ टेक्निकल, सबकी जानकारी मिलेगी। धन्यवाद।